जय हिंद दोस्तों, मैं रजत शुक्ला एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं USBRL rail project की। दोस्तों बारामूला बनिहाल रेलवे वर्ष 2024 में किसी भी समय कटरा के रास्ते जम्मू तक अपनी कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए तैयार है, क्योंकि सभी खंडों पर काम जोर शोर से चल रहा है। दोस्तों ग्रेटर कश्मीर नामक एक मीडिया साइट से बात करते हुए उत्तर रेलवे के श्रीनगर के मुख्य क्षेत्र प्रबंधक CAM Shakib Yusuf ने कहा कि ट्रेन 2024 में कभी भी कटरा और बनिहाल सेक्टर के बीच चलेगी। हालांकि अधिकारी ने कहा कि अभी सटीक तारीख और महीना तय नहीं किया गया है। यूसुफ ने आगे कहा कि ट्रेन निश्चित रूप से इसी साल 2024 में चलेगी, लेकिन हम अभी सटीक तारीख और महीना तय नहीं कर पाए हैं। दोस्तों उन्होंने आगे कहा कि काम जोरों शोरों से चल रहा है और बारामूला बनिहाल रेलवे सेक्टर को कटरा और उधमपुर के रास्ते जम्मू से जोड़ा जाएगा। यूसुफ ने आगे कहा कि बनिहाल और कटरा रेलवे स्टेशन के बीच सात रेलवे स्टेशन होंगे, जिनमें से चार रेलवे स्टेशन रामबन जिले में और तीन रियासी जिले में होंगे। दोस्तों उन्होंने आगे कहा कि रेलवे स्टेशन खारी, सुंबर और संगलदान और सावलकोट रामबन जिले में आते हैं, जबकि दुग्गा, बक्कल और रियासी रियासी जिले में आते हैं। इसके बाद ट्रेन कटरा रेलवे स्टेशन पर रुकेगी। दोस्तों उन्होंने आगे कहा कि पूरा विस्तार 111 किलोमीटर का है और सभी स्थानों पर काम जारी है। हाल ही में टी वन सुरंग में सफलता मिली है और काम तेजी से चल रहा है, इसलिए ट्रेन इस साल किसी भी समय इस सेक्टर पर चलना शुरू हो सकती है। दोस्तों उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक USBRL परियोजना का बनिहाल खारी खंड को रेलवे सुरक्षा आयुक्त CRF के निर्धारित निरीक्षण के बाद खोले जाने की संभावना है। इसी सिलसिले में उत्तर रेलवे के फिरोजपुर डिवीजन की ओर से लोगों को बनिहाल खारी खंड ट्रैक से दूर रहने को कहा गया है। दोस्तों उत्तर रेलवे के उधमपुर श्रीनगर बारामूला नई रेल लाइन परियोजना के 14 किलोमीटर के लंबे बनिहाल खारी खंड के उद्घाटन के लिए रेलवे सुरक्षा आयुक्त CRF Dinesh चंद्र देशवाल द्वारा वैधानिक निरीक्षण का दूसरा दौर बुधवार को होगा। खारी रेलवे स्टेशन USBRL परियोजना के शेष 111 किलोमीटर के हिस्से पर बनिहाल और कटरा के बीच पड़ता है। दोस्तों इस निरीक्षण के दौरान मुख्य प्रशासनिक अधिकारी CAO, USBRL निर्माण अधिकारी और अन्य संबंधित अधिकारी आयुक्त के साथ रहेंगे। आधिकारिक सूत्रों ने बताया है कि CRS सुरक्षा नियमों के लिहाज से नई बनी हुई लाइनों की जांच करेंगे। उन्होंने कहा कि उत्तर रेलवे के फिरोजपुर डिवीजन के बनिहाल खारी खंड में इलेक्ट्रॉनिक ट्रेन संचालन के बाद इलेक्ट्रिक इंजन ट्रेन का परिचालन जल्द ही शुरू हो जाएगा। दोस्तों इस निरीक्षण के बाद रेलवे सुरक्षा आयुक्त द्वारा विशेष ट्रेन द्वारा खंड का हाई स्पीड ट्रायल रन किया जाएगा। इसके बाद USBRL परियोजना के बनिहाल खारी खंड स्टेशनों के बीच नई लाइन ट्रेनों का काम शुरू होगा।
दोस्तों, आम जनता को बनिहाल खारी सेक्शन के रेलवे लाइनों से दूर रहने के लिए कहा गया है। किसी भी स्थान पर ट्रैक पार करना अतिक्रमण है और रेलवे अधिनियम के तहत एक दंडनीय अपराध है और उत्तरदायी अभियोजन है। रेलवे अधिकारियों ने चेतावनी दी है, यह एक सर्वोपरि राष्ट्रीय परियोजना USBRL के उधमपुर बनिहाल खंड के बीच वर्षों के काम के बाद पहला बड़ा कदम होगा। उत्तर रेलवे के वरिष्ठ अधिकारी ने कहा है, बनिहाल खारी रेलवे स्टेशन को 3 जनवरी के बाद किसी भी समय खोले जाने की उम्मीद है, जबकि पूरे कटरा बनिहाल खंड को मार्च 2024 तक खोलने की योजना है। दोस्तों, एक बार परिचालन के लिए ट्रैक खुल जाने के बाद कश्मीर घाटी हर मौसम में रेल कनेक्टिविटी के माध्यम से देश के बाकी राज्यों से जुड़ जाएगी। दोस्तों, भारतीय रेलवे तेजी से आधुनिकता की ओर कदम बढ़ा रहा है। अपने यात्रियों को बेहतर सुविधाएं देने के लिए रेलवे स्टेशनों को तेजी से मॉडिफाई किया जा रहा है। इसके साथ ही देश में सेमी हाई स्पीड ट्रेनें भी चलाई जा रही हैं। भारतीय रेलवे ने कई उपलब्धियां हासिल की हैं। अगर आप रेलवे के सबसे बेहतरीन कारनामा को देखना चाहते हैं तो jammukashmir पहुंच जाइए। यहाँ अंजी नदी पर बना भारत का पहला केबल आधारित पुल बनकर तैयार होने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, jammukashmir में देश का पहला केबल आधारित ब्रिज है। यह ब्रिज केबल के सहारे ही टिका है। इस पुल को 96 केबल से सपोर्ट देकर तैयार किया गया है, जिन्हें फिक्स किया गया है। यह पुल अंजी नदी पर बना है। पुल का नज़ारा बेहद शानदार है। दोस्तों, भारतीय रेलवे के नज़रिए से यह पुल बेहद महत्वपूर्ण है। दरअसल यह कश्मीर को देश से जोड़ने का काम करता है। यह चिनाब की सहायक नदी अंजी के ऊपर बनाया गया है। 725 मीटर लंबे इस पुल का 473 मीटर का हिस्सा केबल के सहारे ही है। यह नदी के तल से करीब 331 मीटर ऊपर है, यानी कि यह ऊंचाई 331 मीटर बन रही है, जो कि आईफिल टावर 330 मीटर से भी अधिक है। दोस्तों, इसमें केवल एक ही पिलर है जिसकी कुल लंबाई एक सौ तिरानवे मीटर की है। दोस्तों, रेलवे के मुताबिक यह ब्रिज बेहद मजबूत है। 213 किलोमीटर प्रति घंटे की तेज रफ्तार चलने वाली हवाएं भी इस पुल का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इस ब्रिज पर ट्रेन 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ाई जा सकती है। AnjiKhad bridge Udhampur Srinagar Baramulla rail link परियोजना के सबसे महत्वपूर्ण भागों में शामिल है। इस पुल को 11 महीने के रिकॉर्ड समय में तैयार किया गया है। यह एक तरफ सुरंग टी टू कटरा छोर और सुरंग टी थ्री की तरफ रियासी छोर को जोड़ता है। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और कमेंट्स जरूर करें। और दोस्तों, कमेंट करके ये बताएं कि आप सब क्या सोचते हैं इस USBRL परियोजना के बारे में। तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और Indian railways और वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन से जुड़ी अपडेट्स पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।